अक्सर मा बनने के बाद महिलाए आयोडी लगा तो लेती है, लेकिन उसके बाद पूरी तरह से लापरवा हो जाती है और इसी लापरवा ही की वज़े से महिलाओ को बाद में बहुत बड़ा नुकसान जेलना पड़ता है कभी कभी periods ना आने पर भी महिलाए बेफिक्र रहती है कि वो pregnant नहीं हो सकती pregnancy के बारे में भी यदि देड से पता चलता है तो गर्ब पात कराना संभाव नहीं होता है यदि आयोडी अपनी जगे से किसक जाए तो गर्ब ठहने की संभावनाए बढ़ जाती है फिर बले ही आपने तीन या पांच साल के लिए आयोडी क्यों ना लगाया हो सबसे पहले आपको बताते हैं आयोडी क्या होता है आयोडी प्लास्टिक, तामबे या स्टेनलेस स्टील से बना एक छोटा सा डिवाइस है जो टी शेप का होता है और जिसे टी कॉपर भी कहते हैं ये डिवाइस गर्बाशे के अंदर रखा जाता है जिससे गर्ब नहीं ठहरता है लेकिन बहुत बार ऐसा नहीं होता क्योंकि बहुत सारे केसेज में आयोडी अपनी जगय से किसद जाता है आयोडी शुक्राणूओं को गर्बाशे के माध्यम से फेलोपियन ट्यूब में जाने से रोकता है और निशेचन को होने से भी रोकता है बतादे आयोडी गर्बाशे में 2-10 साल तक रह सकता है और प्रेगनेंसी को रोकने में 90-45 प्रतिशत तक सक्षम है कॉपर्टी का उप्योग जादातर महिलाओं को सुविद्धा जनक लगता है इसलिए बच्चे के जन्म के बाद महिला इसका प्रयोग करती है बतादे कॉपर्टी लगाने के लिए आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ता है उसके बाद डॉक्टर इसे युट्रेस में इंसर्ट करते है एक बार जब डॉक्टर गर्बाशे के अंदर कॉपर्टी को फिक्स कर देते है तो ऐसा महसूस ही नहीं होता कि शरीर में कोई बहारी चीज रखी हुई है बतादे कउपर्टी लगाने के बाद सेक्श्वWL-related बनाने में कोई परेशानी नहीं होती है कोपर्टी इस्तमाल करने के बाद महिलाये लंबे समय तक बेफिक्र होकर सेक्श्वL-related में इंवॉल्व हो सकती है अब बात करते हैं आयूडी के न भावनाय रहती है, कुछ महिलाओं को IUD लगाने के बाद हैवी पीरिट्स की समस्या भी होने लगती है, यदि IUD की एक्सपाइरी डेट निकल जाए और महिला को याद ना रहे, तो ऐसी इस्तिती में प्रेग्नेंसी और इंफेक्शन का खत्रा काफी हद तक बढ़ जाता है, उन महिलाओं के लिए जो रोज गोलिया नहीं खा सकती, लेकिन आपको बता दे इसे लगा लेना ही काफी नहीं है, इसे लगा लेने के बाद भी आपको अपने पीरियड्स और शरीर में होने वाले बदलावों पर नजर रखनी चाहिए, और डॉक्टर से रेग्यूलर चेक करक रहना चाहिए, किसी भी गर्ब निरोदक को इस्तमाल करने से पहले उसके बारे में सही जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, बाकी देश और दनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहेए दा नगरी न्यूस, मैं सिद्धीका मनुहर सोनी आपके साथ शुक्रिया झाल